तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों। आज मैं आपको बताने वाला हूं जिन samsung गैलेक्सी में वन you आई 3.1 का अपडेट आ चुका है दोस्तों, उसके अंदर आपने देखा होगा एक नए फीचर को ऐड कर दिया गया है जिसका नाम है एज पैनल। दोस्तों एज पैनल के अंदर भी बहुत सारे फीचर्स हैं दोस्तों। आज मैं आपको एक बताने वाला हूँ एज पैनल के अंदर एक टैब के बारे में, या बोल सकते हैं एक रो के बारे में, जिसका नाम है smart select. इस रो के साथ होता क्या है, इसमें अलग से आपको चार फीचर दिए गए हैं दोस्तों। ये फीचर्स क्या हैं, कैसे इसको इनेबल करेंगे और ये क्या क्या वर्क करते हैं दोस्तों, आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा दोस्तों, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny है और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में।
तो दोस्तों कैसे हैं आप, आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों इस चैनल पे आपको मिलेंगी ऑल टेक्निकल रिलेटेड वीडियोस और, और भी बहुत कुछ। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe करना ना भूलें ताकि लेटेस्ट अपडेट आपको जल्दी मिलते रहे। तो thank you.
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया आपको बताने वाला हूँ उस फीचर के बारे में। तो आप देखेंगे दोस्तों जब मैं यहाँ से इसको यहाँ ड्रैग कर रहा हूँ तो आपको दिख रहा होगा एक अलग से एज पैनल मिल रहा है जो कि आपको नॉर्मल नहीं मिलता है। तो दोस्तों मैं पहले इसके फीचर बताऊंगा और बाद में बताऊंगा कैसे आप उसको इनेबल करेंगे। तो मैं सबसे फीचर बताने के लिए आपको ले चलता हूँ मैं अपने पहले सबसे पहले इंस्टाग्राम पे। तो आप देखेंगे दोस्तों ये मेरी इंस्टाग्राम की एक मैंने अपना प्रोफाइल को खोल रखा हुआ है। तो यहाँ पर मैंने अपने इंस्टाग्राम को प्रोफाइल को खोल रखा है दोस्तों। सबसे पहला जो फीचर बताने वाला हूँ उसका आप यहाँ ड्रैग करेंगे, सबसे ऊपर आपको दिख रहा है रेक्टेंगल वाला ऑप्शन। जैसे ही आप रेक्टेंगल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपको एक रेक्टेंगल सा ऑप्शन दिख जाएगा। आपको दिख रहा होगा ये साइज़ पूरी तरह से उसने एडजस्ट कर लिया और जैसे ही आप फोटो क्लिक करेंगे तो वो उसी एंगल पे फ़ोटो को क्लिक कर लेगा। आप देखेंगे यहाँ पर फ़ोटो क्लिक हो गई है। नीचे आपको एक ऑप्शन मिल रहा होगा एडिट का, यहाँ पर आप एडिट कर सकते हैं। एडिट में जो भी आपको यहाँ पर कुछ लिखना हो यहाँ पर एडिट कर सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं। और उसके बाद डायरेक्ट शेयर का ऑप्शन है और डायरेक्ट यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन है। यहाँ पर मैंने आपको नॉर्मल सा यहाँ पर एक चीज़ बताई है कि आप इसका कहीं भी स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये तो मैंने नॉर्मल सा बता दिया। अगर आप यहाँ पर कहीं भी कुछ भी जाए, लाइक मैंने अपने यहीं व्हाट्सअप पर चले जाता हूँ, तो मैं यहाँ पर अपने व्हाट्सअप पर चला गया। तो यहाँ मैं अपने व्हाट्सअप पे चला गया। मुझे मान लीजिए पर्टिकुलर चीज़ का स्क्रीनशॉट लेना है कितने से एरिया का, तो मुझे पर्टिकुलर इतने एरिया ऑप्शन पे वो स्क्रीनशॉट लेना है, तो मैंने यहाँ से उसको ड्रैग करा, यहाँ से क्लिक करा, तो आप देखेंगे ये विंडोज़ ने ऑटो डिटेक्ट कर लिया इतना, बट मुझे यहाँ पर चाहिए तो मैंने उसको नीचे ले आया हूँ। नीचे ले आने के बाद आप उसको यहाँ से ड्रैग करेंगे, ड्रैग करने के बाद आप देखेंगे इतना सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से मैंने डन कर दिया। जैसे ही डन कर दिया यहाँ पर आप देखेंगे इतना सा स्क्रीनशॉट आ गया है। और यहाँ पर आपको देख रहे हैं एग्जैक्ट टेक्स्ट का ऑप्शन मिल रहा है। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी वहाँ पर टेक्स्ट लिखा है सब आपको यहाँ पर पूरे फॉर्म में मिल गया होगा। आप उसका कॉपी यहाँ डायरेक्ट यहाँ से शेयर भी कर सकते हैं। ये तो हो गया नॉर्मल सा यूज। अब मैं आप उसको मैं आपको वापस ले चलता हूँ अपने इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे। तो आप देखेंगे यहाँ इंस्टाग्राम प्रोफाइल पे आ गया। यहाँ पर भी जो नीचे आपको दिख रहे होंगे नरेशन लिखी हुई है, ये आपको यहाँ पर किसी चीज़ को टेक्स्ट में कन्वर्ट करना हो तो आपको सिंपली यहाँ से इसको ड्रैग करना है, यहाँ क्लिक करना है। जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पर उसको क्लिक कर देना है और यहाँ से डन कर देंगे। जैसे ही आप डन करेंगे आप देखेंगे इतनी सी फ़ोटो कैप्चर हो गई और यहाँ पर आपको एग्जैक्ट टैग का ऑप्शन मिल रहा है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो जो भी वहाँ पर टेक्स्ट लिखा हुआ सब आपको यहाँ पर फॉर्म में मिल जाएगा। आप कॉपी कॉपी करने के बाद डायरेक्ट आप उसको कहीं भी इसको पेस्ट कर सकते हैं। लाइक मेरे को यहाँ पेस्ट करना है तो मैंने यहाँ पर क्लिक कर लिया।
यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर उसको पेस्ट कर देंगे तो यहाँ पर सब कुछ पेस्ट हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा ये पूरा यहाँ का पूरा पेस्ट हो गया। तो सबसे पहला ऑप्शन तो ये हो गया दोस्तों। उसके बाद जो सेकंड ऑप्शन बताने वाला हूँ मैं, वापस मैंने यहाँ से उसको ऑप्शन करा। यहाँ पर आपको जो सेकंड ऑप्शन मिला ओवल, यहाँ पर पहले आपको रेक्टेंगल के फॉर्म में था, यहाँ ऑल के फॉर्म में, मतलब कि ये सर्कल के फॉर्म में आपको दिख रहा होगा। आप उसको कैसे भी सर्कल को मूव कर सकते हैं, जिस तरह जिस तरह जाएँ। आपको लाइक इतना से पार्ट का ही आपको स्क्रीनशॉट लेना है तो आपने उसको ऑल के फॉर्म में यहाँ से सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर आपको डन करेंगे तो इतने का इतना स्क्रीनशॉट आ जाएगा, आप देख रहे हैं। और यहाँ पर भी आप एग्जैक्ट टेक्स्ट का ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। जो एग्जैक्ट टेक्स्ट वाला ऑप्शन है आपको सब में मिलने वाला है। नीचे एडिट, शेयर और आपको यहाँ पर डाउनलोडिंग का ऑप्शन मिल गया, जो कि स्क्रीनशॉट लेने के लिए बहुत ही अच्छे ऑप्शन जो मुझे लगे ये। तो तीसरा ऑप्शन मिल रहा है यहाँ पर एनिमेशन वाला, जो कि बहुत काम का फीचर है, मैं उसके लिए बता देता हूँ। लाइक मैंने यहाँ पर क्लिक करा और एनिमेशन पे क्लिक कर दिया तो आप देख रहे हैं दोस्तों ये मेरी एक वीडियो चल रही है और ये यहाँ पर नीचे आपको रिकॉर्डिंग का और हाईलाइट का ऑप्शन दिख रहा होगा, हाई क्वालिटी का। आपको सिंपल यहाँ पर रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है और आप यहाँ पर देखेंगे पंद्रह सेकंड की वीडियो यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो जाएगी और नीचे आपको एमबी भी बता रहा होगा कितने एमबी की आपकी रिकॉर्डिंग हो रही है वीडियो। आपको सिंपल यहाँ पर स्टॉप कर देंगे। रिकॉर्ड होने के बाद आप देखेंगे एनिमेशन के फॉर्म में आपको ये दिखने वाली है। ये एनिमेशन के फॉर्म में बाय डिफॉल्ट आपको ये दिखाने वाला है। आप चाहें तो उसको भी एडिट, शेयर और डाउनलोड कर सकते हैं। अगर किसी वीडियो को आपको रिकॉर्डिंग करना हो एनिमेशन फॉर्म में तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जो कि अच्छा खासा शानदार फीचर्स यहाँ पर दिया गया है। आपको दिख रहे होंगी जगह बाय डिफ़ॉल्ट इतनी आती है, आप जगह को एडजस्ट भी कर सकते हैं इसकी। अप डाउन जितनी भी आपको जगह चाहिए आप यहाँ से एडजस्ट कर लीजिए। क्वालिटी एडजस्ट करना हो या हाई क्वालिटी की जगह आप स्टैंडर्ड क्वालिटी भी कर सकते हैं। हाई क्वालिटी या स्टैंडर्ड क्वालिटी और हटाना हो तो आप यहाँ से उसको क्रॉस करेंगे। हटाना हो तो सिंपली आप यहाँ से उसको क्रॉस करेंगे, वो वहाँ से हट जाएगा। तो दोस्तों जो लास्ट ऑप्शन बताने वाला हूँ वो पिन करने वाला, जो कि बहुत शानदार ऑप्शन है दोस्तों। यहाँ पर क्या होता है, कभी कभार कुछ ऐसा अपने पास चीज़ आ जाती है जिसको अपन डाउनलोड या उसको बोल सकते हैं एग्जैक्ट नहीं कर पाते हैं, या कुछ ऐसा काम का चीज़ रहता है। लाइक मान लीजिए मैंने यहाँ पर ये मुझे किसी चीज़ को पिन करना है तो मैंने उसको यहाँ, तो आप देखेंगे दोस्तों मैंने यहाँ से उसको ड्रैग करके एज पैनल को ऑन कर लिया। यहाँ पर मैंने पिन टू स्क्रीन को ऑन कर लिया है और यहाँ पर मुझे जिस चीज़ को पिन करना है तो लाइक मुझे इतने इतने एरिया को पिन कर लेना है, तो मैंने उस उतने एरिया को यहाँ पर सिलेक्ट करा। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर पिन टू स्क्रीन कर दिया। अब ये क्या हो गया, बाय डिफ़ॉल्ट अब उस स्क्रीन पर रहेगा, मैं कहीं भी जाऊँगा तो वहीं पर रहने वाला है। अगर अब मुझे ये किसी चीज़ को मेल करना है या मुझे नोट्स में डालना है मुझे, तो लाइक मुझे अपने इसको नोट्स में रखना है, तो मैंने यहाँ सैमसंग नोट में आ गया। नोट्स में आने के बाद मैंने यहाँ पर क्लिक कर लिया और मुझे इसको अपने नोट्स में सेव करना है, तो सिंपली मुझे यहाँ पर उसको क्लिक करके रखना है। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ पर उसको ड्रैग कर दूंगा तो आप देखेंगे यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। आप इसका यहाँ पर साइड भी मेंटेन कर सकते हैं, जितना आपको साइज़ चाहिए, बड़ा छोटा, या आप कहीं भी इसको ड्रैग कर सकते हैं। लाइक अगर आपको यहाँ पर अपने कोई मेल पे भी इसको डालना है तो आप अपने मेल पे जाएंगे, तो जहाँ भी आपको अगर इसको ड्रैग करना हो तो आप उसको डायरेक्टली वहाँ से उसको ड्रैग कर सकते हैं। आपको बार बार किसी चीज़ की करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। सिंपली आपको यहाँ पर ड्रैग करके उसको यहाँ छोड़ देंगे तो आप ये देखेंगे अटैचमेंट में यहाँ पर सेव हो जाएगा।
यहाँ पर आप छोड़ देंगे तो ये सेव हो गया। आप देख रहे होंगे पीछे की तरफ ये अटैचमेंट में सेव हो गया है। अगर आपको डिलीट करना हो तो आप उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप डाउनलोड भी कर सकते हैं, फुल स्क्रीन भी कर सकते हैं, और हटाना हो तो यहाँ पर क्रॉस करेंगे तो ये हट जाएगा दोस्तों। ये जो मैंने फीचर्स बताए दोस्तों, जो बहुत ही काम के फीचर थे, जो मुझे बहुत अच्छे लगे दोस्तों। इसको इनेबल करने के लिए आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल के जाना आपको सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आप यहाँ नीचे की तरफ आएंगे डिस्प्ले पे। डिस्प्ले के आने के बाद आप नीचे की तरफ आएंगे, सबसे ज़्यादा आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा एज पैनल का, जो आफ्टर थ्री वन वन का अपडेट होने के बाद आया है। उसके बाद आपको नीचे मिलेगा पैनल्स, आपको इस पैनल्स पे क्लिक करना है। बाय डिफ़ॉल्ट आपका जो पैनल रहता है ये रहता है ऐप्स वाला, तो आपको वहाँ से ऐप्स वाले को भी रखना चाहें तो ऐप्स को भी रख सकते हैं। और smart select को आपको यहाँ साइड में जाएंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएगा, आपको उसको इनेबल कर लेना है। और जिन जिन को साथ में भी इनेबल करना है उनको इनेबल कर लीजिए। और बैक आएंगे, बैक आने के बाद आप यहाँ से उसको ड्रैग करेंगे तो अगर आपको दूसरे वाले पे भी जाना हो तो आप यहाँ से उसको दोनों को ड्रैग करके यूज़ कर सकते हैं, जो कि बहुत ही शानदार तरीके से आप इसको यूज़ कर पाएंगे दोस्तों। तो उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो thank you.
दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ like ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरे वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना बोलें। और दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।